हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल RACHNA STUDY POINT पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड की आगामी परीक्षाओं हेतु जीएस के इम्पोर्टेंट एमसीक्यू, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपका आज का पहला प्रश्न है, एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? एंजिल जलप्रपात स्थित है दोस्तों कैरोनी नदी पर। और यह जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो यह स्थित है आपका दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला में। वेनेजुएला में यह स्थित है। दूसरा प्रश्न है, किस एक्ट के तहत कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से किसके द्वारा हंस पत्र का प्रकाशन किया गया? हंस पत्र का प्रकाशन किया गया था प्रेमचंद के द्वारा। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अनुसार मौलिक अधिकार नहीं है? दोस्तों, जो आपका सूचना का अधिकार है ये आपका भारतीय संविधान के अनुसार मौलिक अधिकार नहीं है। इसका right answer option number B हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? भारतीय संविधान का संरक्षक है भारत के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। छठा प्रश्न है, भारत की संविधान सभा किसकी सिफारिश पर तैयार की गई थी? भारत की संविधान सभा आपकी कैबिनेट मिशन के सिफारिश पर तैयार की गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? वृद्ध गंगा कहा जाता है दोस्तों गोदावरी नदी को। जो गोदावरी नदी है ये आपकी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी भी है। आठवां प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच फोर्टी फोर जो है वो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। नौवां प्रश्न है, भारत के किस राज्य में लोनार झील है? लोनार झील स्थित है महाराष्ट्र में। दसवां प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। ग्यारहवां प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब हुई? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर में। और डेट की बात करें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को इसरो की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है।
तेरहवा प्रश्न है, भारतीय मानक समय आधारित है। भारतीय मानक समय आधारित है दोस्तों बयासी डिग्री तीस पूर्व देशांतर पर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौदहवां प्रश्न है, कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्वी भाग पर स्थित है? सबसे पूर्वी भाग में स्थित है दोस्तों Arunachal Pradesh. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सबसे पश्चिमी भाग पर कौन सा राज्य स्थित है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है देहरादून में। सोलहवां प्रश्न है, संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। सत्रहवां प्रश्न है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? भारतीय नेपोलियन की उपाधि समुद्रगुप्त को दी गई है। अठारहवां प्रश्न है, चीनी यात्री फाह्यान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? फाह्यान जो था आपका वो आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत। उन्नीसवां प्रश्न है, कवि कालिदास किसके राजकवि थे? कवि कालिदास थे चंद्रगुप्त द्वितीय के राजकवि। बीसवां प्रश्न है, बाणभट्ट निम्नलिखित में से किस सम्राट के राजदरबारी कवि थे? बाणभट्ट जो थे वो आपके हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे और बाणभट्ट के द्वारा ही हर्षचरित लिखी गई थी। ठीक है, ये भी आपने बिल्कुल याद रखना है। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.